हेलो दोस्तों, क्या हाल है? आज हम बात करने वाले हैं Pm vishwakarma yojana के बारे में, जिसमें रजिस्ट्रेशन से लेकर के तो लास्ट आपकी जो प्रोसेस, जो Toolkit से लेकर के आपका गिफ्ट वाउचर और उसे किस प्रकार से क्लेम करना है, सारी जानकारी एक्स वाई जेड आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें। सबसे पहले देखेंगे आपके पास ऐसा मैसेज आएगा वेरिफिकेशन के लिए। दोस्तों वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद में आपका प्रशिक्षण चालू हो जाएगा, पाँच दिन की ट्रेनिंग रहेगी। उसके बाद में ये वाला मैसेज आएगा, congratulation you have to successfully refer to toolkit, you will be shortly receive on e voucher worth on R S पंद्रह हज़ार रुपये, यानी कि फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ का आपका एक गिफ्ट वाउचर दिया जाएगा। वाउचर आपका छः मतलब सिक्स मंथ के लिए वैलिड रहेगा। उसके बाद में आपको Toolkit की प्रोसेस आगे अप्लाई करना रहेगा। तो Toolkit का फॉर्म जो है वो किस प्रकार से होगा वो भी हम आगे देख लेते हैं, ठीक है। इसके बाद में आपकी जो प्रोसेसिंग रहेगी वो आपका जो वाउचर रहेगा उसे आपको किस प्रकार से क्लेम करना है, लास्ट तक प्रोसेस रहेगी, उसमें आपको कहाँ पर पैसा मिलेगा सब कुछ बताने वाले हैं। तो इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बनी रहिए। यहाँ पर देखते हैं, सबसे पहले आपको Pm vishwakarma yojana की वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डाल देना है, यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर डाल देना। इसके बाद में यहाँ पर आपका कैप्चा कोड डालेंगे और फिर इसे कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना। जैसे आप ये सारी प्रोसेस करते हैं, वापस से आपका मोबाइल नंबर आपको डायल यहाँ पर डायल करना है। इसके बाद में आपका कैप्चा कोड और फिर लॉगिन, ठीक है। ये तीनों प्रोसेस करने के बाद आगे बढ़ेंगे। जैसे लॉगिन होगा, यहाँ पर आपका ओटीपी, एक ओटीपी आएगा। ओटीपी कंप्लीट होने के बाद इसे कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से दोस्तों आपके जो Toolkit के जो प्रोसेस है उसे आपको यहाँ से अप्लाई करना है। इसके बाद ही आपका जो वाउचर है वो कंप्लीट होकर के आएगा। तो सबसे पहले हम Toolkit वाले फॉर्म को अप्लाई करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह सब कुछ आपके सामने दिखने लगेगा। ये सारी जानकारी आपको अच्छे से देख लेना है। अगर आपके फॉर्म में किसी प्रकार की कोई मिसमैचिंग है तो आप एडिट वाले ऑप्शन के ऊपर जाकर के सही कर सकते हैं। अब हमें सिंपली Toolkit वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना। जैसे आपने Toolkit वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं ना, तो एक आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप देखेंगे कौन से सेक्टर में आपने फॉर्म भरा है, यानी कि जैसे टेलर का हो गया या फिर आपने राजमिस्त्री का किया, जैसे हमने टेलर का किया है, इसमें दो सेक्टर अलग अलग दिए, ए और बी, ठीक है। इनमें आपको ये सारी लिस्ट दी गई है। जैसे यहाँ पर दिख रहा है आपके सामने silai machine, ठीक है। यहाँ पर इसके सामने silai machine से रिलेटेड जो जो भी पार्ट्स इसमें दिए गए हैं ना, यही सारे आपके Toolkit में आते हैं। जैसे सीजर है और इसके अलावा बहुत सारे इसमें ऑप्शन दिए गए हैं। जैसे इन सभी को आपको यह सारी चीज़ें आपको अलॉट की जाएगी, यानी कि वाउचर के रूप में इन सभी चीज़ों को आपको प्राप्त करेंगे आप, ठीक है। तो इनको सिलेक्ट कैसे करेंगे, एक बार अच्छे से एक बार इसको आपको चेक कर लेना है कि ये सारे आपके जो है ये Toolkit में आता है। एक बैग भी मिलेगा आपको, ऐसे ही आपको जो बी वाला सेक्शन है इसमें भी ऐसा ही मिलेगा आपको। सब अलग अलग जानकारी, कुछ अलग से नहीं है इसमें, दोनों एक जैसी है। तो आपको किसी एक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे हमने यहाँ पर ऑप्शन वाले ऑप्शन की इसको यहाँ पर हमने टिक मार्क लगा दिया। नीचे की साइड में आप देखेंगे लास्ट में तो आपको एक सबमिट वाला ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। जैसे सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करते हैं ना, तो आपका जो फॉर्म की प्रोसेस है, यानी कि Toolkit वाली जो प्रोसेस है वो कंप्लीट होकर के आ जाएगी।
जैसे हमने क्लिक किया, अब यहाँ पर आपके सामने एक कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज आ जाएगा। कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने जो प्रोसेस किया है Toolkit के लिए वो कंप्लीट हो चुका है, यानी कि जो पंद्रह हज़ार रुपये के लिए आपने जो आवेदन किया है Toolkit वाला, ये कंप्लीट हो जाएगा। अब इसके बाद में आपका प्रोसेस अगली क्या रहेगी, उसमें आपको वाउचर आपको मिलेगा। वाउचर किस प्रकार से आपको जनरेट करना है और उसे कहाँ पर जमा करना रहेगा, बैंक में जमा होगा या किस प्रकार से होगा, सारी जानकारी समझते हैं। अब आपको सबसे पहले वाउचर वाले लिंक के ऊपर जाना रहेगा। अब ये सारी प्रोसेस होने के बाद यहाँ पर देखते हैं कि जो वाउचर आपके पास आएगा पंद्रह हज़ार रुपये को क्लेम करने के लिए जो वाउचर रहता है वो किस प्रकार से निकलेगा। देखिए यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये वैलिड टिल डेट, और ये डेट भी दी गई कि इतनी इतनी समय तक आपका जो है ये वाउचर आपको वैलिड रहेगा। क्यू आर कोड आपको जनरेट करना रहेगा, उसके लिए आपके सामने एक लिंक दी जा रही है। इस लिंक के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का एक वाउचर होकर के आ जाएगा। जैसे मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ऐसा बार कोड आपके सामने रहेगा। इसी बार कोड से आपका जो है पैसे का क्लेमिंग हो पाएगा। पीएम विश्वकर्मा स्कीम के तहत आपके सामने ऐसा बार कोड आपको दिखने लगेगा, ठीक है। और इसको कैसे प्रोसेस करेंगे वो दिखा देते हैं। सबसे पहले हम इस बार कोड को जनरेट करने की प्रोसेस समझ लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले क्या करना रहेगा कि आपके पास जो मैसेज आया उसी में एक लिंक दी जा रही है, उसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो कंटिन्यू वाले ऑप्शन आपके मोबाइल में ही आ जाएगा। जैसे आप क्लिक करते हैं तो सामने इस प्रकार का आपके पास डिटेल आएगा। अब यहाँ पर एक ओटीपी जनरेट होगा, ओटीपी को आपको सबमिट कर देना है। इसके बाद में नीचे देखेंगे तो यहाँ पर जो कैप्चा आपके सामने नीचे डले हुए हैं वही कैप्चा आपको फिल कर देना है। इसके बाद नीचे जैसे आप आगे बढ़ाएंगे, इसको आगे बढ़ाने के बाद में एक डाउनलोड वाउचर वाला ऑप्शन आपके सामने डिस्प्ले होने लग जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों देखेंगे यहाँ पर डाउनलोड वाउचर में आपको पूरी प्रोसेस दिखाऊंगा, डाउनलोड भी करेंगे और कहाँ से आपको क्लेमिंग करनी वो भी दिखाऊंगा। कहीं पे भी आपको कुछ दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका जवाब भी दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर हमने इसको ये सारी चीज़ें फिल कर दी। फिल करने के बाद देखेंगे अब यहाँ पर जो कैप्चा दिया गया है इन कैप्चा को सही से फिल करना होगा। सही से फिल करने के बाद में हम यहाँ पर देखेंगे नीचे एक ऑप्शन दिखा जाएगा आपको डाउनलोड वाउचर। डाउनलोड वाउचर के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हो ना तो आपके सामने कुछ ऐसा एक बारकोड जो है जनरेट होकर के आपके सामने डिस्प्ले होने लग जाएगा। देखें यहाँ पर ये बारकोड आपके सामने आ चुका है, ठीक है। इसके ऊपर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जनरेट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ आपका जो बारकोड रहता है, बारकोड आपके सामने डिस्प्ले होने लग जाएगा। यही वो बारकोड रहेगा जिससे कि आपका पैसा आपको क्लेमिंग हो पाएगा। लेकिन ये पैसा कहाँ से मिलेगा, तो दोस्तों मैं बता दूं, जब स्टार्टिंग में आपने फॉर्म फिल किया था उसमें जिस भी बैंक का आपने जिक्र किया था, यानी कि जो बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड डाले थे उसी बैंक में ही आपको जाना रहेगा।
वहाँ पर जो भी मौजूदा अधिकारी है वो अधिकारी आपके मोबाइल पर ही एक ओटीपी लेंगे। उसके बाद में आपका एक फॉर्म भरवाएंगे। फॉर्म भरने के बाद आप ओटीपी जनरेट करेंगे। उसके बाद में वहाँ से आपको एक एड्रेस दिया जाएगा, उसी एड्रेस पर उस एक दुकान के ऊपर जाना रहेगा। उस दुकान पर आपको जो है वहाँ से आपका जो आपने बारकोड जनरेट किया है उस बारकोड को आपको वहाँ दिखाना रहेगा और वहीं से आपको ये जो सामग्री रहती है आपकी जो Toolkit की इन सभी की, वहाँ से आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। इसके बाद की जो भी नेक्स्ट प्रोसेस रहेगी अभी तक क्लियर नहीं हुई, यहाँ तक मुझे मालूम है, मैंने आपको सारी जानकारी क्लियर कर दी। इसमें किसी भी प्रकार की कोई समस्या आती है आप कमेंट करके जरूर पूछें। और अगर दोस्तों ऐसे ही वीडियो की जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ रहे।